नमस्कार, दीप्ति की रसोई में आप सभी का स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही tasty सी और हेल्दी सी रेसिपी, आधा कटोरी गेहूँ और आधा कटोरी चावल के साथ। तो ये बहुत ही यूनिक सी और यम्मी सी रेसिपी है जो फटाफट से बन जाती है और बहुत ही ज़्यादा tasty लगती है। तो चलिए यहाँ पर बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में लिया है घी। इस घी में मैंने पहले भी mithai बनाई थी तो उसमें थोड़े से तिल वगैरह पड़े हुए हैं। अब हम क्या करेंगे, हमने ये गेहूँ लिए हैं। यहाँ गेहूँ को करना क्या है, गेहूँ को हमें पहले ही धुलकर सुखाकर अच्छे से रख लेना है। जिन घरों में गेहूँ से आटा पिसवाया जाता है वहाँ पर आराम से इस तरह से गेहूँ रहते हैं। और अगर आप गेहूँ को नहीं धुल सकते हैं तो आप अच्छे से उनको पोंछ लीजिए सूखे कपड़े से। फिर यहाँ पर हमने इनको घी में डालकर बढ़िया सा तल लिया है, बिल्कुल लाल लाल होने तक। ये देखिए बढ़िया सी ये हो गए। अब इसी घी में हम डाल देंगे चावल। तो चावल आपको जो भी आप खाते हैं घर में आप वो ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर जो महीन चावल आता है ना, जिसे हम खीर बनाते हैं, मैंने वही वाला चावल यहाँ पर लिया है, क्योंकि इस चावल में हल्की सी खुशबू भी आती है। तो चावलों को जब आप भूनेंगे ना इस तरह से तेल में, तो चावल हल्का सा चटकता है, लेकिन बहुत अच्छे से खिलकर ये भुन जाता है। ये देखिए यहाँ पर इसी तरह से गेहूँ भी होता है। जब आप गेहूँ को तलेंगे घी में तो थोड़ा सा बचाकर तलिएगा, क्योंकि गेहूँ हल्का सा छिटकता है इधर उधर। अब यहाँ पर गेहूँ और चावल को हमने बहुत अच्छे से भून लिया है। तो लीजिए इनको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो यहाँ प्लेट में मैंने इनको फैला लिया है। आप अलग-अलग भी कर सकते हैं, एक साथ मिक्स भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर गेहूँ अब ठंडे हो गए हैं और जब ये ठंडे हो जाएंगे तब हम मिक्सी का जार लेंगे और उसमें ये डाल देंगे। अगर ये ज़्यादा हैं तो आप दो बार में पीस लीजिए और अगर कम है तो एक बार में ही पिस जाएंगे। तो चावल और गेहूं का हमें बनाना है एक पाउडर सा, बहुत ज़्यादा महीन नहीं बनाना है, हल्के से कड़ रहेंगे वो भी अच्छे लगते हैं, जैसे सूजी हो जाती है उस तरह से। तो ये देखिए यहाँ पर ये दोनों चीज़ें पिसकर तैयार हो गई हैं। यहाँ तो इसमें अगर आपको लग रहा है या इसको आप पल्स मोड में पीसिए तो ये आराम से अच्छे से महीन एकदम सूजी जैसा हो जाता है। और अगर आपको लग रहा है कि इसमें कण है तो आप इसको छन्नी से या झारे से छान सकते हैं। अब इसे हम साइड में रख देंगे और एक कटोरी में हम बनाएंगे मावा की एक फिलिंग। तो यहाँ पर मैंने किशमिश, चिरौंजी और पिस्ता लिया हुआ है। तो पिस्ता को आप महीन कट कर लीजिए, किशमिश चिरौंजी को तो इसी तरह से हम इस्तेमाल कर लेंगे। तो पिस्ता को मैंने महीन महीन इस तरह से कट कर लिया है। अब हम इस पिस्ता में मिलाएंगे थोड़ी सी टूटी फ्रूटी।
ये फिलिंग बहुत अच्छी लगती है हमारी इस गेहूँ और चावल की रेसिपी में। दो चम्मच मैंने यहाँ पर नारियल का बुरादा डाला है। अगर आपके पास नारियल का बुरादा ना हो तो यहाँ पर आप मिल्क पाउडर डाल सकते हैं जो डेयरी वाइटनर का आता है। अब हम यहाँ पर लेंगे दूध। मैंने बिल्कुल दो चम्मच दूध लिया है यहाँ पर, क्योंकि ये जो हमने यहाँ पर डाला है ना डेसिकेटेड कोकोनट, ये हल्का सा फूल जाएगा तो ये फिलिंग हमारी बहुत अच्छे से रेडी हो जाएगी जिस तरह की हमें चाहिए है। ये देखिए, तो ये इस तरह से बंधने लगे, इतना हमें इसको करना है। अब हम करेंगे एक पैन में चीनी को थोड़ा सा मेल्ट। तो यहाँ पर मैंने एक कप गेहूँ लिया था, एक कप चावल लिया था, डेढ़ कप चीनी ले रही हूँ मैं, और साथ में डालेंगे हम यहाँ पर एक कप पानी। इसकी हमें गाढ़ी सी चाशनी बनानी है। इसको घोल लीजिए, बहुत ज़्यादा नहीं कि बहुत ज़्यादा चिपचिपी बना लेंगे हम इसको, ऐसा नहीं करना है, बस इसको हमें अच्छे से घोलना है। घोलते में ही चीनी और पानी का जो रेशियो है, चाशनी हमारी परफेक्ट हो जाएगी। ये देखिए, तो अभी हम इसको इसी तरह से रखेंगे और अब हम क्या करेंगे, ये चाशनी हल्की सी बंद कर देते हैं इस तरह से। तो आंच को मैंने ऑफ़ कर दिया है। ये चाशनी की जो ऊपर से बबल्स उठ रहे थे वो शांत हो गए हैं और अब हम इसमें मिलाएंगे जो हमने गेहूं और चावल पीस कर रखे हैं भून कर। तो यहाँ पर इन दोनों चीज़ों को हमें मिक्स कर देना है। ये रेसिपी बहुत ही tasty लगती है, बहुत ही यम्मी लगती है। और एक रिक्वेस्ट है आप सबसे, अगर आपको ये हेल्दी और tasty सी राखी पर बनने वाली mithai पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक शेयर कर दीजिएगा और comment करके मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी, जिससे मुझे पता चलता है कि मेरी रेसिपी कैसी लग रही है आप सबको। अब यहाँ पर मैंने एक कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट डाला है। साथ में यहाँ पर ये जो डेयरी वाइटनर वाला मिल्क पाउडर आता है वो मैंने यहाँ पर टेन रुपीज़ वाले जो पाउच आते हैं, दो पाउच मैंने यहाँ पर ऐड किए हैं। इससे आ जाएगा बिल्कुल मावा के जैसा टेस्ट और कोई भी नहीं बता पाएगा कि ये हमने कच्चे गेहूं से रेसिपी बनाकर तैयार की है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ मैंने मतलब इसमें अभी घी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है और इसको मैं धीमी आंच पर इस तरह से पका रही हूँ। ये बिल्कुल से डो की तरह हो जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और उसके बाद हमें इसे लगभग पाँच से सात मिनट के लिए ढककर रख देना है ताकि जो कण हैं चावल के और गेहूं के वो और अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं।
अब हमने यहाँ पर जो मेवा की फिलिंग बना कर रखी है, उसकी हम इस तरह से छोटी छोटी सी बॉल्स बना लेंगे। ये रेसिपी बहुत ही अच्छी लगती है, बहुत ही tasty लगती है। मैंने जिसको भी खिलाई है सभी को बहुत पसंद आई है। तो यहाँ पर मेरी ये छोटी छोटी सी बॉल्स तैयार हो गई हैं। और ये देखिए, जो हमारी गेहूँ की और चावल की यहाँ पर मैंने ये तैयार की है मिठाई, ये भी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे क्योंकि ये हल्की सी गर्म है। मैंने बॉल्स बनाकर देखा है तो आराम से इसका बॉल्स बन गया है। इसको एक प्लेट में मैंने निकाल दिया इस तरह से और इसको हल्का सा ठंडा कर लेंगे। बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं, हल्का सा ठंडा कर लीजिए और ठंडा ज़्यादा भी हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। जो रेसिपी, जो मिठाई हम बनाने वाले हैं वो और भी आसानी से बन जाएगी। अब यहाँ पर आप चाहें तो हाथों में घी लगा सकते हैं। वैसे इसमें अच्छा सा घी होता है क्योंकि हमने इन्हें घी में फ्राई किया है तो ये आराम से बन जाती हैं बड़ी बड़ी सी बॉल्स। और बॉल्स आपको अपने इच्छा अनुसार बनानी है, जितनी भी छोटी बड़ी बनानी है। अब हमने जो मावा की बॉल्स बनाकर रखी थी वो इसके अंदर इस तरह से कर देंगे और बढ़िया सा इसको हथेलियों की सहायता से गोल गोल से कर लेंगे। मैंने तो इसको मावा बाटी का नाम दिया है, जो गेहूं के आटे से बनती है और मावा की फिलिंग मैं डालती हूँ। और इस तरह से डेसिकेटेड कोकोनट कटोरी में रखेंगे और इन बॉल्स को उसके ऊपर अच्छे से इस तरह से घुमा देंगे। तो हमारी ये tasty सी गेहूं के आटे और चावल की मावा बाटी बनकर तैयार हो गई हैं। तो इस रक्षाबंधन पर आप बनाइए ये tasty सी मावा बाटी और अपने भाई को खिलाइए। तो यहाँ पर बाकी की भी मैं तैयार कर लेती हूँ। और अगर आपको मेरी ये गेहूँ की और कच्चे चावल की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जो भी रेसिपी मैं बनाती हूँ वो आप तक पहुँचे। और मेरा ये मानना है कि मैं थोड़ी सी यूनिक यूनिक सी रेसिपी आप सबके लिए लेकर आती हूँ। तो प्लीज़ एक लाइक, एक सब्सक्राइब और एक comment तो बनता है इन tasty से गेहूं के आटे और चावल के लड्डू के लिए। तो लग रहे हैं ना ये बहुत ही tasty. और यहाँ पर मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ। जब भी कोई इसे खाता है तो वो समझ नहीं पाता है कि इसको हमने मार्केट से मंगाया है या घर पर बनाया है। तो tasty सी मावा बाटी बनकर तैयार हो गई है। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ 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 मुझे ज़रूर बताइएगा और एक बार बनाकर ट्राई कीजिएगा, बहुत पसंद आएगी।